खबर इंडिया सेवन बहुत जल्ब भारत के पहले 4G स्मार्ट फीचर फों यानी जियो फों की प्री बुकिंग शुरू हो जाएगी रिलायंस ने अपनी एलान किया था कि इस फों की प्री बुकिंग 24 अगस्त से शुरू होगी वहीं सितंबर के पहले सापता से इसकी डिलिवरी भी शुरू हो जाएगी फों पहले आउ पहले पाउ की तरज पर दिया जाएगा नुकेश अमबानी के इस फों की खास बात है कि ये फ्री में दिया जाएगा हाला कि लोगों को 3 साल के लिए इस फों की सिक्यूरिटी मनी 1500 रुपे भी जमा करनी होगी लेकिन इस फों से जुड़ी एक बात ऐसी भी है जो आपको सोचने पर मजबूर कर सकती है भारत में इन दिनों Made in China प्रोडक्ट का विरोध बढ़ता जा रहा है अधिकतर लोग स्वदेशी पर जोड़ दे रहे हैं वीवो आपको जैसी चाइनीज कंपनिया जो भारतिय मार्केट में अपनी जड़े मजबूर कर चुकी है उनका भी जम कर विरोध हो रहा है Made in China इसलिए सस्ता फोन जियो फोन के लिए यूजर को पंद्रह सो रुपे खच करने होंगे जो तीन साल के बाद रिफंट हो जाएंगे यानि यूजर को ये फोन फ्री में मिलेगा हाला कि पैसे रिफंट करने के लिए कमपनी ने कुछ टर्म्स एंट कंडीशन भी बनाई है वैसे इस फोन के सस्ता होने के पीछे इसका Made in China होना भी हो सकता है अभी दुनिया भर की सभी कमपनियों के स्मार्ट फोन में यूज होने वाले प्रोसेसर और चिपसेट शीन में ही बनते हैं जिन कमपनियों ने अपने प्लांट लगा रखे हैं वे भी प्रोसेसर और चिपसेट शीन से ही इंपोर्ट करती है यानि कोई भी फोन चीन के बिना तयार नहीं हो सकता यही वजह है कि जियो फोन आपको 1500 रुपे में मिलेगा क्या कहते हैं टैक एक्सपर्ट टैक एक्सपर्ट और फोनरडार के एडिटर इंचीफ ने जियो फोन के वीडियो यूट्यूब पर अप्λοड किया है इस वीडियो में दूनों ने इसके एक मिडिय वीडिय फोने की बात कही है इसके साथ साथ यह भी बताया है कि फोन में यूज होने वाला प्रॉसेसर और चिप से सचीनी है इतना ही नहीं, जो कंपनिया भारत में फोन बना रही हैं उनके 70 प्रतिशत से अधिक पार्ट चीन से इंपोर्ट किये जाते हैं फिर चाहे वो Micromax, Intex या कोई अन्य इंडियन ब्रांट क्यों न हो दुनिया की सबसे बड़ी स्मार्ट फोन कंपनी बन चुकी एपल के आईफोन भी चीन की Foxconn कंपनी में तैयार होते हैं सस्ता नहीं, महेंगा है फोन तेक एक्सपर्ट की माने तो Reliance Geo का ये फोन 1500 रुपे में भी महेंगा है इस फोन में जो hardware यूज किया गया है वो 900 रुपे से 1000 रुपे के बीच का हो सकता है जबकि फोन में यूज कहीं operating system की cost काफी कम है ये open OS है, जिस पर कोई user भी app upload कर सकता है क्योंकि कमपनी ने जियो फोन का order bulk में दिया है ऐसे में ये फोनों भी ज्यादा सस्ता पड़ेगा जियो ने नहीं दी कोई detail फोन के made in China, उने पर कमपनी ने कोई जानकारी शेर नहीं की है मार्केट में आने से पहले कमपनी इस फोन के बारे में कोई detail नहीं बताना चाहती ये उनकी policy से जुड़ी बात है हाला कि कुछ expert के मुताबिक जियो फोन अगले साल से made in India हो सकता है अगर आपको हमारी ये ख़बर पसंद आई तो शेर जरूर करें देश दुनिया की ख़बरों के लिए ख़बर इंडिया 7 को सब्सक्राइब करें